नमश्रार आप देख रहें टीजर्स 24 न्यूस और मैं हूँ आपके साथ जूती कनोचिया आए रूप करते हैं खबर क्यों कीमतों में बेलगाम बडोत्री ने आम लोगों के सामने करती है बहुस तरी खड़ी चुनोती सवाल है कि जिस दौर में कम से कम रोजमर्रा की सबसे जरूरी चीजों की कीमतों को नेलतर में रखने की जरूरत है रैसे में आपके वे कौन से नीतिया लागू हो रही है जिनमें महंगाई पर लगाम लगने के बचाए इसमें और ज़ादा इजाफा होता जा रहा है एकोर पेट्रोल का दाम कई राजियों में 100 रुपे प्रती लीडर से पार कर चुका है तो डीजल भी इसके करीब है वहीं खाने पीने की लगबग सबी वस्तूं की कीमतों में बेलगाम बडोतरी ने आम लोगों की सामने बहुत रेत चुनावती खड़ी कर दी है या किसी से छिपा नहीं है कि पिछले लगबग देड़ साल से जाधा तर लोग गंभीर आर्थिक मुश्किलों से जूज रहें खास तोर पर समाज का वैसा तपका जो आसंगट छेतर में रोजकार या दिहाडी के भरो से अपनी रोजी रोटी चलाता है उसके सामने जिन्दगी के लिए बुनियादी जरूरिते भी पूरी करना भी एक बहुत बड़ी चुनौती हो गई है पूरबंदी के चलते लंबे समय से रोजगार के जाधा तर या तो ठप पड़ गए हैं या फिर किसी तरह गिसटते वेच चल रहे हैं वेतन मज़़ूरी या किसी तरह के आर्थिक आय के अभाव में बहुत सारे लोग केवल खाने पीने की सबसे जरूरी चीज़े ही खरीद पाते हैं इनमें से भी बहुतों को पेट भड़ने के लिए भी दूसरों की मदद पर निर्बर होना पड़ा है यहां तक की मध्यम वर्गी की प्रेशक्ती भी पहली क्या पेक्षा काफी कम जोर हो गई है ऐसे स्थिते में महंगाई की चौतरफा माल छेलना सब के लिए आसान नहीं है जाहिर है अभिया सरकार पर निर्बर है कि वह बाजार में महंगाई की स्थर को कम करने के लेकर लोगों की आर्थिक इस्तिती को पट्री पर नाने के लिए क्या करती है नगरपालिका में जुड़े ग्रामों में गंदगी को लेकर सपाईयों ने अपट जिलादिकारी को सौपा गयापन कर्णौर में समाजवादी पार्टी के जिलाद्यक्स कलीम खान की अगवाई में दर्जुनों सपाकार करता मंगलवार को कलेक्ट्रेट पहुचे और अपट जिलादिकारी गजिंद्र कुमार को क्यापन देते भी बताया की नगरपालिका कर्णौर की सीमा विस्तार में कलेक्ट्रेट से लगावा है शिवाजी नगर मानपूर, नसरापूर, जलालपूर आधी काउन जुड़े हुए थे लेकिन इन गाउं में अभी तक ना तो नगरपालिका से सफाई आधी की विवस्ता हो रही है और ना ही ग्रामेड इस्तर पर सफाई हो रही है जिसके कारण गाउं की गलियों नालियों में गंदगी का अमबार लगा हुआ है और अब बरस्रात का मौसम है जिससे गंदगी के स्कति और विक्राल हो जाए जिससे पल्सवरू बिमारी पहलने की आशंका है उन्होंने आपर जिलाधिकारी से अनुरोद किया है कि उप्त गाउं में साफ सफाई की उचित विवस्त करवाने की जाए जिससे आम जन्मानस को रहात मिल सके इस अफसर पर पूर ब्लाक प्रमुक नवाप सिंग्ग यादव राजु यादव विशाल कुरैशी राजेस पाल आधिक कई लोग उपस्तित रहें असन के द्वारा कन्योज नगर पालिका में कन्योज ब्लाक के आठ गाउं समलित कर दिये गए थे परसीमन हो गया था जिनमें बलई जसौली जलालपूर सर्मन मानपूर रंगियन पुरवा नसरापूर हावदापूर ये गाउं अब गाउं से तो बास्ता खत्म हो गया इन नंगर पालिका देख नहीं रहा नालियां बजबजा रही है रोट पे पानी भरा हुआ है अभी ये स्तिती है चार दिन बाद बारिस होगी तो क्या हाल होगा महमारी फैली गी कई बार अख़वारों के माध्यम से सासन तक बात आई ना नंगर पालिका प्रसासन देखने को तयार है लोग गिरते हैं उठते हैं उसी में शड़कों पर पानी भरा हुआ है कौन देखेगा इसलिए आज हम लोग ग्यापन देने आये हैं अगर सफाई की वेवस्ता ना हुई उन आठो गाउं में ध्यान ना दिया गया तो अध्यक जी हमारे समाजवादी पार्टी के क अंदर परदेशंवारीने की सपैसांसद आजमखान की तारीह जी हाँ योग संगटन के तीन मंदल के संभाग प्रभारीने लाइट की समध्या को लेकर आजमखान की कहा अाजमखाने की लाइट आ जाती थी आज 12-12 घंटे में लाइट नहीं आती है उसके अलावा गोकशी को लेकर भी उन्होंने जिला प्रिशासन पर आरोप लगाए कि जिला प्रिशासन की मिलिभगत से गोकशी हो रही है मुख्यमंति को संबोधित ग्यापन उन्होंने सिटी मजिस्ट्रेट क कि देखिए पूरे जिले के अंदर गौकश हो रही है हिंदू पलाइन को मजबूर है हुल्याम हिंदूों को मुसल्मान बनाया जा रहा है बिजली कड़ोति का आलम यह है पूरे 24 घंटे में 10 घंटे बिजली नहीं दी जा रही है फैक्ट्रियों को बिजली सब्गाई करी जा रही है गरीब आदमी हर तरीके से परिशान है किसी भी ऑफिस में जाओ अधिकारी एक-एक महीने दोड़ाता है फिर आखिर में कहता है यह दिये दूआ में तो काम होगा यह गरीब कहां जाएं इससे हमारे माने मुक्रम अधिकारी लोग छबी खराब कर रहे हैं खुल लगारां यह संस्टे की समझाय चल रहे हैं यह बगाए प्रिशासन की मरज हुआ की नहीं चल सब्सक्राइब को इस पर एक प्रश्य नज़रों में लेकर फिर भी जब उसपर एक बावाल कट आए तो पर बबाब चुंटने की चूँ नहीं आते हैं कि बिजबी कट होती आ ऐसी ही खबर से जोड़े रहने के लिए आप देखते रहें तेजस 24 नियूस